नमस्कार, आज हम लोग बना रहे हैं साबुत मूंग का बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और सेहतमंद नाश्ता। इसमें हम बहुत सारी सब्जियां भी डालेंगे, उनकी भी पौष्टिकता इसमें होगी और बनाने के बाद ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है, तो इसे हम इंजॉय कर सकते हैं किसी भी टाइम पे। इसको बनाना भी बहुत आसान है, रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ, इसे पूरा देखिएगा, पसंद आने पे लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होता है साबुत मूंग। इस तरह से जो साबुत मूंग होती है ना, उसका हम इस्तेमाल करने वाले हैं। तो एक कप भर के हम साबुत मूंग लेंगे और उसे बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा सा ही हम इसे पीस करके तैयार करेंगे, क्योंकि उसका टेक्सचर इस नाश्ते में अच्छा लगता है। तो यहाँ पे एक कप से थोड़ा कम ये पाउडर तैयार किया था हमने, वो ले लिया है और इसमें हमने आधा कप छाछ डाल दिया है। इसे डाल करके मिक्स करेंगे। अभी बहुत ज़्यादा हमें पानी नहीं डालना है, ना इसे बहुत ज़्यादा पतला करना है। आधा कप छाछ डालने के बाद में हम इसमें डाल रहे हैं आधा कप पानी। तो इस तरह से हमने इसमें एक कप डाल दिया है लिक्विड, आधा कप छाछ डाला था, आधा कप पानी, और इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसको सोक होने के लिए रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए। दही की वजह से थोड़ा फर्मेंट भी हो जाएगा और दो तीन घंटे में ये अच्छे से पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा और फूल जाएगा। तो हम इसे कवर करेंगे और रख देंगे दो तीन घंटे के लिए। तीन घंटे हो चुके हैं और आप देख रहे हैं ये बहुत ही बढ़िया से फूल चुका है। हल्का सा ड्राई दिख रहा है, पर हम इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि अभी हम इसमें बहुत सारी हरी सब्जियां भी डालने वाले हैं। बस दो तीन चम्मच हम इसमें पानी ऐड करते हैं और इसी के साथ हम इसमें डालने वाले हैं सोडा। आधा टीस्पून सोडा हमने इसमें डाल दिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जियां डालने के पहले ही हमें सोडा डाल करके अच्छी तरह से मिक्स करना है। फिर हम इसमें डाल रहे हैं नमक स्वाद के अनुसार। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम सब्जियां ऐड करना शुरू करेंगे। सब्जियों में जो आपके पास अवेलेबल हो, सीजनल वेजिटेबल्स जो आपको पसंद हो वो आप ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बीन्स ली है एक कप भर के, बिल्कुल फाइन चॉप कर ली थी। हरा धनिया एक कप भर के ले लिया है हमने और शिमला मिर्च हमने एक छोटी ली थी जिसे बारीक कट कर लिया और एक बड़े साइज़ का टमाटर भी हमने फाइनली चॉप कर लिया है। इसके साथ ही हम इसमें हरी मिर्च डाल रहे हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। गरम मसाला आधा चम्मच डाल दिया है। एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके हमने इसमें मिक्स कर दिया है। और अब हम करने वाले हैं इन सभी चीज़ों को मिक्स मिक्स। उससे पहले हम जिस बर्तन में इसे पकाने वाले हैं, स्टीम करने वाले हैं, हमने यहाँ एक ढोकला टिन लिया था जिसे अच्छी तरह से हमने ऑयल लगा के ग्रीस कर लिया था, क्योंकि वेजिटेबल्स मिक्स करने के बाद इस बैटर को तुरंत ही हम पॉट में डालने वाले हैं। यहाँ पे सब्जियाँ अच्छे से मिक्स हो चुकी थी, हम इसे पॉट में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। ये देखिए इस तरह से पूरा बैटर हमने डाल दिया है। और ध्यान रखना है कि जो भी हम पॉट यूज़ कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा गहरा ना हो।
ज़्यादा गहरा होगा तो रिजल्ट बहुत अच्छा नहीं आएगा, इसे कुक होने में ज़्यादा टाइम लग जाएगा। इसे हमने स्पैचुला की मदद से पूरा फैला दिया है, फ्लैट कर दिया है। और यहाँ जिस बर्तन में आपको स्टीम करना है ना, जैसे हम कढ़ाई में इसे स्टीम करने वाले थे, उसमें हमने तली में एक वायर रिंग डाल दिया है, उसमें दो ग्लास पानी डालकर बॉईल कर लिया है। जब पानी अच्छे से उबल जाएगा ना, तभी हमें पॉट को इस पर रखना है। अब हमने ये पॉट इस वायर रिंग के ऊपर रख दिया है, इसे कवर करेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इसे कुक करने वाले हैं कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के लिए हम इसे ढक करके छोड़ देंगे और यहाँ आप देख सकते हैं पंद्रह मिनट के बाद ये बढ़िया सा कुक हो गया है। अब हम इसे चेक कर लेते हैं कि ये अच्छे से पका है या नहीं। एक नाइफ़ हमने इसमें इंसर्ट की, अगर वो क्लीन निकलती है मतलब ये हमारा ढोकला कुक हो चुका है। ये ढोकला कुक हो गया था तो हमने इसे निकाल करके रख दिया और थोड़ा ठंडा होने दिया। कम से कम पाँच छः मिनट इसे ठंडा होने देंगे, फिर नाइफ़ की मदद से इसके साइड्स को छुड़ा लेंगे और एक प्लेट ऊपर से कवर करके इसको पलट लेंगे। टैप टैप करेंगे और पूरा ढोकला बाहर आ जाएगा। इसीलिए इसे डालने के पहले पूरा अच्छे से ग्रीस करना बहुत ज़रूरी होता है। पूरा ढोकला आन, बाहर आने के बाद हम इसको जैसे नॉर्मल ढोकले के पीसेस करते हैं ना, उसी तरह से पीसेस में कट कर लेंगे। तो यहाँ पूरा ढोकला हमने निकाल लिया था। अब हम अपने मनचाहे आकार में इसे कट कर लेंगे। आप जैसे जितने बड़े पीस चाहें वैसे कट कर सकते हैं। कट करने के बाद हम इसे फ्राई करने वाले हैं। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं क्योंकि ये खाने के लिए रेडी है, अच्छे से स्टीम हो चुका है। बहुत सारी सब्जियों और मूंग दाल के पौष्टिकता से भरपूर ये नाश्ता आप ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, पर हम इसे फ्राई करेंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट इसका आएगा। तो यहाँ पे हमने एक बड़ा चम्मच भर के ऑयल गरम किया था कढ़ाई में, उसमें हमने आधा चम्मच राई डाल दी, तिल डाल दिया एक चम्मच भर के और थोड़ा सा करी पत्ता डाल दिया है। अब इनको थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे, जब ये चटक जाएंगे तब हम इसमें ढोकला डालने वाले हैं। तो ये देखिए चटकने लग गए थे। अब सारा ढोकला हम इसमें प्लेस कर देंगे। बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डालनी है, पर आप अगर डालना चाहते हैं तो थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला वगैरह यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे कुछ भी नहीं डाला है, बस राई, करी पत्ता और तिल डाला हुआ है। इसी के साथ में हम इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से भून लेंगे। हल्का सा नीचे से गोल्डन स्पॉट आने तक हमें इसको भूनना है। ये देखिए हल्के हल्के हाथों से पलट करके यहाँ पे हल्के हल्के सुनहरे से स्पॉट आपको दिख रहे हैं ना, इसी तरह से पूरा ढोकला हमें भून करके रेडी कर लेना है और इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा। ये देखिए काफ़ी अच्छे से भुन चुका है ये। तो बस अब हम क्या करने वाले हैं, आगे जब ये अच्छी तरह से भुन जाएगा हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद ये हमारा खाने के लिए रेडी था, इसे हमने प्लेट में निकाल लिया और आप देख रहे हैं ना कितना बढ़िया दिख रहा है। बहुत ज़्यादा हेल्दी और बहुत ज़्यादा टेस्टी नाश्ता मिनटों में बन करके तैयार हो जाता है। इसे आप कभी भी इंजॉय कर सकते हैं सुबह के ब्रेकफास्ट में या फिर आप इसे लंच में भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी होता है। तो इसे बनाइए, खाइए। रेसिपी पसंद आने पे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में। Till then bye bye, have a nice day.